लंबे समय से आरक्षकों की विभिन मांगों को लेकर लड़ाई लड़ रहे आरक्षक को दुर्ग पुलिस ने किया गरफतार वहीं आरक्षक संजीव मिश्रा त्याग पत्र देने अपने सर पर किट लेकर जा रहे थे पुलिस मुख्याले लंबे समय से आरक्षकों की विभिन नमागों को लेकर लड़ाई लड़ रहे आरक्षक संजीव मिश्रा को दुर्ग पुलिस ने गिरफतार कर लिया है आपको पता दे कि एक दिन पूर्व संजीव मिश्रा ने सोशल मीडिया में अपना त्याग पत्र देने रायपूर पुलिस मुख्याले पैदल जाने का वीडियो पोस्ट किया था इसके बाद अलेट मोड में तैनाद दुर्ग पुलिस ने सिर पर अपनी किट पेटी रखकर पुलिस मुख्याले पैदल जा रहे आरक्षक संजीव शुकला को अपनी पद यात्रा के महाज 20 मीटर में ही भिलाई से हिरासत में ले लिया और उसे अपने साथ भी ले गए इससे पहले आरक्षक संजीव मिश्रा ने अपना गिरफतारी वारंट मांगा लेकिन दुर्ग पुलिस के सामने उसकी एक भी न चली और पद यात्रा शुरू करते ही उसके किट पेटी लेकर उसे दुर्ग पुलिस ने गाड़ी में बैठाया और अपने साथ ले गई इस मामले में एडिशनल स्पी संजेदू ने बताया कि आरक्षक संजीव मिश्रा के खिलाब बीजापूर थाने में मामला दर्ज है और उसके खिलाब गिरफतारी वारंट भी है बीजापूर पुलिस ने उन से सहयोग मांगा था और आज भिलाई उसके आने की खबर लगत है वह अपने सही जो मंच है वहाँ पर जाके अपनी बातें रख सकता है लेकिन चुकि संबधित जो पुलिस कर्मी है जिसको आप बो रहो वह काफी दिनों से अपने कारला में उपसित नहीं हुआ है और इसके खिलाब अपरादी पंजीवद है विजापूर थाने में और पुलिसे अब हम संपर्क में हैं और इसके खिलाब कुल्मला गे गृतारी कि जानी थी विजापूर पुलिस हम सायोग मांगा आती Shope पराइब फरार है काईदे से अगर किसी खिलाब अपरात पंजीबाद हुआ है तो उस व्यक्ति को कोड में जाना चाहिए जो भी चीज़ें उसको साट आट करना चाहिए और चुकि उसके खिलाब अपरात पंजीबाद है और हमने अपना वैदानी काम पूरा गिया अपना ड तरम चारियों को तो यह अपने बंगले में रखे हुए अर्दली काम कराते हैं अपने बच्चों को स्कूल से लाना, कुता चरवाना, सब्जी लाना यह सब करवाते हैं तो मैं पूछना चाहता हूं जब ये कमिटी बनी तो सुदार के लिए सम्दार क्यों नहीं हो रहा है और एकी के विरोज में मैं आज निकला हूँ अपना प्याक पत्र देने के लिए ग्रेने सेन नियूस के लिए दुर्ग से नसीम फारुकी की रिपोर्ट